नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर।
हाँ, हो जाएगा, अगर प्रधान बोल देंगे
आज हम आए हैं उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती ज़िले में और ये जो जगह आपको दिख रही है ये है रामपुर बांध।
नाम है वो दूसरा ले लीजिए, कृष्णा जी पति, तो वही है।
और ये जगह जो है ये बिल्कुल बॉर्डर इलाका है नेपाल और भारत का। और गब्बापुर गांव से ये बिल्कुल जाती है, जो सड़क, ये कच्ची सड़क आपको दिख रही है, ये जाती है सीधे नेपाल।
आप उनको बता देंगे तो वो एक घंटे के अंदर पचास आदमी इकट्ठा कर देंगे।
इसके बीच में सात आठ किलोमीटर का जंगल है और पीछे जो पहाड़ दिख रहा है वो नेपाल में है।
वही कह रहे हैं। वेलफेयर स्कीम के लिए उनसे लगातार चार बनी रहते हैं, उसमें व्हाट्सएप ग्रुप में डालेगा कि फला लोकेशन पे आ जाइए।
तो यहाँ पे हमें गब्बापुर के प्रधान जी मिले हैं, ग्राम प्रधान जी, तो उनसे थोड़ी सी बातचीत करते हैं।
चलो।
पहले इनसे बातचीत में इन्होंने बताया कि इस क्षेत्र का पर्यटन का विकास करना बहुत ज़रूरी है। इससे न सिर्फ गांव स्वावलंबी बनेगा बल्कि इससे रोजगार भी पैदा होंगे और पलायन इत्यादि भी रुकेगा।
इंचार्ज का बता दें जो मतलब काम करते हैं वहाँ दीदी का।
तो एक बार थोड़ा सा आप पर्यटन पर भी प्रधान जी प्रकाश डाल दीजिएगा। और उसके बाद कई सारे लोगों ने, यहाँ के स्थानीय लोगों ने कहा कि जो सड़क की समस्या है, चूँकि बरसात में समस्या और भी बढ़ जाती है कच्ची सड़क की, और बरसात यहाँ भरपूर होती है, तो वो समस्या भी है, उसके बारे में भी थोड़ा सा हमें बताइए।
Nine four five zero eight nine three seven double six.
जी नमस्कार। जैसा कि आप जानते हैं कि किसी भी क्षेत्र के डेवलपमेंट के लिए सबसे पहले ज़रूरी होता है सड़क। जहाँ पे सड़कें निर्माण होती हैं वहाँ पे डेवलपमेंट पहले होता है। जैसे अभी कहीं भी हाईवे वगैरह बनता तो उस जगह तुरंत डेवलपमेंट शुरू हो जाता है, पर ये हमारा बहुत रूरल एरिया है, यहाँ उतना उस तरह से भी ध्यान नहीं दिया जाता है। ये आप पीछे देख रहे हैं हमारा रामपुर बांध है। अभी फ़िलहाल बरसात के दिनों में इसमें पानी रहता है, अभी सूखा हुआ है, लेकिन अगर इसमें पानी हो और ये पर्यटन के लिहाज से डेवलप कर दिया जाए तो यहाँ पे स्थानीय लोगों को रोज़गार की अपार संभावनाएँ इसके ज़रिए मिल सकती हैं। ये जो रास्ता आप देख रहे हैं ये हमारा आने वाले दिनों में ये जो रास्ता है ये नो मैंस लैंड तक जाता है, मतलब नेपाल तक जाता है। वहाँ पे इधर कई लाइन पे एस एस बी के कैंप लगे हुए हैं, बहुआ नाका है, भैंसाई नाका है, और इधर जो है रनियापुर है, सोनपथरी है। ये कई सारे नाके हैं जहाँ पे एस एस बी के पोस्ट हैं। उनको लोग को जाने में बड़ी दिक्कत होती है। अगर ये रास्ता वहाँ तक बन जाए, खड़ंजा ही अगर उस पर लग जाए जंगल के बीच में होते हुए, हालांकि जंगल है, सेंचुरी है, पी डब्ल्यू डी से रोड नहीं बन सकता है, पर खड़ंजा वहाँ आराम से लगाया जा सकता है। और खड़ंजा अगर लग गया तो एस एस बी के लोगों को जाने के लिए और प्लस जो फॉरेस्ट के लोग हैं उनका सर्विस रोड भी वहाँ तैयार किया जा सकता है, जिससे लोगों को जाने में आसानी होगी। अच्छा, मेन रास्ता अगर हमारे यहाँ तक आ जाता है, तैयार होकर के बन जाता है, गाँव तक पक्की रोड बना दी है, गाँव से फिर लगा करके एस एस बी की जो पोस्ट कैंप है वहाँ तक जो है खड़ंजा लगा दिया जाए तो ये लोगों को आने जाने में आसानी हो जाएगी। प्लस हमारा यहाँ जो पर्यटन को लेकर के अगर इसको डेवलप किया जाता है तो वो भी एक लिहाज से अच्छा रहेगा।
तो ये रोड न सिर्फ सुरक्षा के जो कर्मचारी उनके लिए बड़ा अच्छा है, एस एस बी के लिए, बल्कि पर्यटन के लिहाज से भी बड़ा ही महत्वपूर्ण।
बिल्कुल दोनों चीज़ दोनों दोनों
और एक और चीज़ आप पहले भी आपने चर्चा की थी, उसके बारे में थोड़ा इस वीडियो में भी आप प्रकाश डाल दीजिए कि इसमें पर्यटन के लिहाज से हम क्या क्या कर सकते हैं, झोपड़ियाँ बना सकते हैं, क्योंकि यहाँ माइग्रेटरी बर्ड्स वगैरह भी बहुत आते हैं बाहर।
देखिए, यहाँ पे जब दिसंबर नवंबर दिसंबर में इसमें जब पानी भरा रहता है तो एक साइबेरियन बर्ड यहाँ पे आते हैं, प्रवास करते हैं, दो महीने के लिए उनका प्रवास यहाँ रहता है और उसको देखने के लिए बाहर से तमाम लोग पर्यटक आते हैं। पर यहाँ पे सुविधाओं के अभाव में लोग रुक नहीं पाते हैं। यहाँ पे बढ़िया उनके बैठने के लिए सिटिंग व्यवस्था नहीं है, बेंचेस नहीं है, रास्ते नहीं है, गार्डनिंग यहाँ नहीं है, फूल फुलवारी भी यहाँ लगा लगाया जा सकता है। जैसे बाहर भाई शहरों में क्या है, गार्डन विकसित करते नहीं, यहाँ पे भी किया जा सकता है। गांव में देखिए कोई ऐसी तरह से कोई सुविधा है नहीं, अगर उनको यहाँ भी ये सुविधा दी जाए तो हमारे पास तो ये प्राकृतिक संसाधन उपलब्ध है। सामने देख रहे हैं बढ़िया हरा भरा सब जंगल है, बाद में पहाड़ है, तो ये सब दिख रहा है। लोग तो अभी समय तो सब फोटो वोटो का ज़माना चल रहा है, तमाम लोग आते हैं, सोशल मीडिया प्रेमी आते हैं, उसको उन, उनको इसका लाभ मिल सकता है। पर यहाँ पे वो सुविधाएँ जब उपलब्ध कराई जाएंगी तब उसका लाभ मिलेगा लोगों को। हम चाहते हैं कि यह ये पर्यटन के लिहाज से भी इसको डेवलप किया जाए, सरकार इस पर ध्यान दे।
अच्छा, और पर्यटन के लिए यहाँ पे आ, सम, जो आसपास के सामाजिक संगठन हैं या आसपास की जो पंचायतें हैं उनको भी अगर कुछ फंड वह मुहैया करा जाए, बीच में जैसे आप बता रहे थे कि झोपड़ियाँ बनाई जा सकती हैं आर्टिफिशियल, जो कि नेचुरल तरीके से बनाई जाएंगी, और यहाँ पे जो है थारू जनजाति के जैसे उनके घर बनते हैं प्राकृतिक तरीके से, वैसा कुछ बनाया जा सकता, तो वो भी किया जा सकता है, उसका भी लाभ है।
हाँ बिल्कुल, हमारे यहाँ जी पीछे जो जगह देख रहे हैं इसमें अक्टूबर नवंबर में बहुत खरपूस निकल के आते हैं, तो उसको काट करके वहीं पे जैसे गोल झोपड़ी टाइप का जो देहात में गांव में लोग बनाते हैं उस तरह से बनाया जाता है। काफ़ी लोग उसको देखने भी आते हैं। और लोकल में जैसे जो पर्यटन प्रेमी हैं वो भी इसके लिए कार्यरत हैं। एक संस्था है, उनकी जो संचालक है निहारिका सिंह नाम है उनका, वो इसके लिए काफ़ी प्रयासरत हैं कि जो है इस पर इको, एक तो ये इको सेंसिटिव जोन हमारा है, तो उस लिहाज से इसको डेवलप किया जाए
प्रकृति का ध्यान रखते हुए और पर्यावरण का ध्यान रखते हुए भी पर्यटन को विकसित किया जा सकता है, और ये पर्यटन विकसित होने से विस्थापन भी रुकेगा और बाकी भी समस्याएं।
जी, विकसित किया जा सकता है। हाँ बिल्कुल, निश्चित रूप से अगर यहाँ पे पर्यटन के लिए ऐसी कोई सुविधाएं दी जा रही हैं तो यहाँ के जो गांव के ग्रामीण हैं वो पलायन करते हैं दूसरे शहरों में, तो वो उनका पलायन रुकेगा और यहाँ पे उनको स्थानीय स्तर पे रोज़गार मिलेगा। जब पर्यटक आएंगे काफ़ी मात्रा में तो जाहिर सी बात है तमाम लोगों को यहाँ रोज़गार मिल जाएगा, ये तो कॉमन चीज़ है।
ठीक है प्रधान जी, हमसे बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी धन्यवाद,
उम्मीद है कि आपकी बात हम ऊपर तक सरकार तक पहुंचा पाएँ। आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।
धन्यवाद।